Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्नों की। Compound Interest के तीन टाइप के क्वेश्चन बताऊंगा आज की वीडियो में, और ये तीनों ही टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये तीन टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अगर कोई धन आठ वर्ष में तीन गुना हो जाता है तो कितने समय में यह अपने से दो सौ तैंतालीस गुना हो जाएगा? ठीक है दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगर कोई धन आठ वर्ष में तीन गुना हो जाता है तो कितने समय में यह अपने से दो सौ तैंतालीस गुना हो जाएगा? यह है दोस्तों आपका पहला टाइप। कैसा? यह है दोस्तों आपका पहला टाइप। ठीक है, पहले टाइप का क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखिए समय लिखेंगे एक तरफ, दूसरी तरफ क्या लिखेंगे, गुना, जो आपको गुना दे रखा है उसे लिख लेंगे। पहले वाला समय लिखेंगे, पहले वाला समय कितना है, आठ है, और पहले वाला गुना कितना है, तीन है, लिख लिया। अब यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, समय। यहाँ पर आपसे समय पूछा गया है दूसरा वाला, और दूसरा वाला गुना आपको दिया गया है दो सौ तैंतालीस। क्लियर है, पहला समय दिया गया है, पहला गुना, बाद का समय पूछा गया है लेकिन बाद का गुना आपको दे रखा है। क्लियर है। अब देखिए इसमें करते क्या है, तीन से दो सौ तैंतालीस कैसे बनेगा, तीन से दो सौ तैंतालीस आपका बनेगा कैसे, तीन का मल्टीप्लाई तीन से कर दो, तीन का मल्टीप्लाई तीन से, तीन का तीन से, तीन का तीन से, कहाँ तक पहुँच गया, तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक का सत्ताईस, सत्ताईस त्रिक का इक्यासी, इक्यासी त्रिक का कितना हो जाएगा, दो सौ तैंतालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो सौ तैंतालीस। तो तीन का मल्टीप्लाई कितनी बार किया है, एक दो तीन चार पाँच बार किया है। तो तीन की पावर कितना रख देंगे दोस्तों, पाँच रख देंगे। ठीक है, जितनी बार मल्टीप्लाई होता है उतना ही पावर रख देते हैं। तो आपको जो मतलब है इस पावर से मतलब है, इस तीन से कोई मतलब नहीं है। ठीक है, पावर से मतलब है। इस पावर का मल्टीप्लाई कर दीजिए जो पहले वाला समय है, तो पहले वाला समय कितना है, आठ, पावर कितनी है, पाँच, आठ पंजे कितना हो जाएगा, चालीस। तो कितना समय लगेगा यही तो पूछा है, तो चालीस वर्ष का समय लगेगा दोस्तों, चालीस। यही दोस्तों आपका आंसर है चालीस। क्लियर है दोस्तों, कितना समय लगेगा, चालीस वर्ष का समय लगेगा। तो ये पहले टाइप का क्वेश्चन था, उम्मीद करता हूँ ये पहले टाइप का क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसमें तो आपसे पूछा गया था समय, पहले टाइप के क्वेश्चन में क्या पूछा है, समय। यदि आपको गुना पूछ लिया जाए तो दोनों पहले वाला समय भी दे दिया जाए, बाद वाला समय भी दे दिया जाए, लेकिन बाद वाला आपसे गुना पूछ लिया जाए तो कैसे करेंगे? तो दोस्तों उसके लिए अलग ट्रिक है और वो आपका रहेगा टाइप टू। ये तो आपका टाइप वन है, उम्मीद करता हूँ टाइप वन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बात करेंगे टाइप टू की। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है आपका, चक्रवृद्धि ब्याज पर रखा गया धन पंद्रह वर्षों में स्वयं का सत्ताईस गुना हो जाता है, पच्चीस वर्षों में यह कितना गुना बन जाएगा? यह है दोस्तों आपका टाइप टू का प्रश्न। ठीक है, टाइप वन बता दिया, यह है दोस्तों आपके टाइप टू का क्वेश्चन। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या है, मैं आपको बताऊं, समय, ठीक है, गुना, समय कितना है? पंद्रह वर्षों का है तो पंद्रह लिख लो। गुना कितना है दोस्तों? सत्ताईस गुना है। क्लियर है? दूसरा समय भी आपको दिया गया है पच्चीस वर्ष, लेकिन यहाँ पर दूसरा गुना आपसे पूछा गया है क्या आएगा। क्लियर है दोस्तों? यही तो था क्वेश्चन। टाइप वन में क्या था? टाइप वन में था आपसे समय पूछा जाएगा और टाइप टू में है आपसे गुना पूछा जाएगा। ठीक है, क्या पूछा जाएगा? गुना। तो इसके लिए दोस्तों एक फॉर्मूला होता है, मैं आपको एक फॉर्मूला बता रहा हूं। N two equal to N one की power T two divided by T one, T two divided by T one. ये दोस्तों आपका फॉर्मूला है, बस इतना सा इसे आप रखेंगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, एन टू क्या है आपका? एन टू है आपका सम, एन टू क्या है? नंबर ऑफ टू, मतलब दूसरा वाला गुना। ठीक है, दूसरा वाला गुना जो आपको फाइंड करना है वो है आपका नंबर ऑफ टू। ठीक है, तो एन टू आपको निकालना है। क्लियर है? एन वन कितना है? सत्ताईस। एन वन कितना है? सत्ताईस है, तो सत्ताईस रख दीजिए। अब दूसरा वाला समय आपका कितना है? दूसरा वाला समय है दोस्तों आपका पच्चीस, पहला तो पंद्रह है, दूसरा है पच्चीस, तो पच्चीस रख दीजिए। पहला कितना है? टी वन भी रखना है, पहला है पंद्रह। क्लियर दोस्तों? अब देखिए इसे कटा लीजिए, पाँच से कट जाएगा पाँच बारी और ये पाँच से कट जाएगा तीन बारी, तो ये पाँच बट्टे क्या हो गया? तीन हो गया। क्या हो गया दोस्तों? पाँच बट्टे तीन। अब देखिए एन टू इक्वल टू सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं? सत्ताईस को लिख सकते हैं तीन का क्यू, क्योंकि तीन का क्यू कितना होता है? सत्ताईस होता है, तो सत्ताईस को आप तीन का क्यू लिख सकते हैं। और ये क्या है ऊपर? पाँच बट्टे तीन है पावर, तो इस तीन से ये तीन कट जाएगा, तो बचा क्या आपके पास? तीन की पावर पाँच बचा, तीन की पावर पाँच बचा। तो तीन की पावर पाँच का मान कितना होता है? तीन की पावर पाँच का मान होता है दोस्तों दो सौ तैंतालीस। यही क्या है दोस्तों आपका आंसर। नंबर ऑफ टू क्या है आपका? गुना दो सौ तैंतालीस। तो यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों? दो सौ तैंतालीस आएगा। यही दोस्तों आपका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? ज़्यादा मुश्किल कुछ भी नहीं है इसमें। आपको अगला जो क्वेश्चन कराऊंगा मैं वो और क्लियर हो जाएगा, इसी में समझा देता हूँ। कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। जो पहले वाला गुना है आपको उसका आप वर्गमूल निकाल लीजिए। क्लियर करके देखो, अच्छे से समझा रहा हूँ। जो पहले वाला गुना है उसका आप वर्गमूल निकाल लो। इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा दोस्तों? तीन हो जाएगा, मतलब तीन की पावर ये तीन हो गया। क्लियर है? और ज़्यादा और ज़्यादा छोटा करके समझा रहा हूँ। तीन की पावर तीन हो गया। पहले वाला समय आपका कितना है? बाद वाला पच्चीस है, बाद वाला कितना है? पच्चीस, पहले वाला है पंद्रह। ठीक है, पाँच से कटा तीन बार, पाँच से कटा पाँच बार, पाँच बट्टा तीन। इस तीन से इस तीन को कटा दीजिए, तीन की पावर कितना आया? तीन की पावर पाँच आया। तो तीन की पावर पाँच कितना? दो सौ तैंतालीस है। यदि आप करेंगे तो इतना छोटे में ही ये क्वेश्चन हो जाएगा। ये तो मैंने आपको पूरा एक एक स्टेप करके बताया है। यदि आप इसे भूल जाएं तो एन टू बराबर एन वन की power T two divided by T one, ये आप याद रखिए। अगर ये आप याद नहीं रखना चाहते हैं और छोटा करना चाहते हैं तो ऐसे आप और छोटा कर सकते हैं। क्लियर दोस्तों? अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है 2019 में एक रुपये का मिश्रधन 625 रुपये हो जाता है। जब उन्नीस सौ उनतालीस में चक्रवृद्धि ब्याज पर दिया गया था तो 1999 में इसकी कीमत क्या थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और ये भी आपका टाइप टू का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, उन्नीस सौ उनतालीस में चक्रवृद्धि ब्याज पर दिया गया था। कब दिया गया था? उन्नीस सौ उनतालीस में दिया गया था चक्रवृद्धि ब्याज पर, ठीक है, दिया गया था। कब तक के लिए? 2019 तक के लिए। कब तक के लिए? 2019 तक के लिए दिया गया, और इसका मिश्रधन कितना बन गया? 625 बन गया। उन्नीस सौ उनतालीस में दिया गया था, उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 2019 तक इसका मिश्रधन कितना हो गया? 625 रुपये हो गया। तो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 2019 तक कितना समय लगा? देखिए 2019 तक उन्नीस सौ उनतालीस से कितना समय हो गया? ये हो गया 80 वर्ष का समय हो गया। तो 80 वर्ष में कितना हो गया? 625। कितने समय में हुआ है? 80 वर्ष में हुआ है। लेकिन दोस्तों ये क्वेश्चन जो कह रहा है 80 वर्ष का नहीं पूछ रहा है, 2019 तक का नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है 1999 में इसकी कीमत क्या थी, ठीक है। ये तो आपको दे रखा है 2019 तक का, लेकिन 2019 तक का नहीं पूछा है, 1999 का पूछा है। तो 1999 में से 219 क्या है? 20 वर्ष अधिक है। तो क्या करेंगे, 1999 में आने के लिए 20 वर्ष कम कर देंगे। तो यहाँ तक तो 80 हो रहा था, 80 में से 20 वर्ष कम कर दो तो इसका मतलब 60 वर्ष का पूछा है। कितने वर्ष का? 60 वर्ष का। 80 वर्ष का तो 625 हो गया, 60 वर्ष का पूछा है कितना होगा, ठीक है दोस्तों। तो वही फॉर्मूला आप याद रखेंगे, एन टू बराबर एन वन की power T two divided by T one, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। एन टू बराबर एन वन कितना है? 625 है, तो आप 625 यहाँ पर रख दीजिए, की पावर कितनी हो जाएगी? टी टू कितना है आपका? टी टू है दोस्तों आपका 60 वर्ष। ये पहले वाला समय आपका 80 है, बाद वाला समय आपका 60 है, तो बाद वाला समय लिखेंगे तो बाद वाला समय आपका 60 है, पहले वाला 80 है। यहाँ तक बात क्लियर है। अब इसे देखिए कटा लीजिए, 20 से कितनी बारी कटेगा? 3 बार, 20 से कटेगा 4 बार, तो ये तीन बट्टे चार हो गया, क्लियर है। एन टू बराबर छः सौ पच्चीस को आप क्या लिख सकते हैं? 625 क्या है? 5 की पावर 4 है, ठीक है। 625 को क्या लिखेंगे? 5 की पावर 4, ऊपर क्या हो जाएगा? तीन बट्टे चार। ये 4 से ये 4 कटा तो 5 की पावर कितना आ गया? 3। 5 की पावर 3 कितना होता है? 5 की पावर 3 होता है 5 का क्यूब 125। यही क्या है दोस्तों आपका सही आंसर हो गया, ठीक है दोस्तों। तो देखिए 1999 में इसकी कीमत क्या थी? 1999 में इसकी कीमत एक सौ पच्चीस रुपये थी। यही दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो टाइप टू के क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गए होंगे। अब देखेंगे दोस्तों टाइप थ्री। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि एक निश्चित राशि सेवन पॉइंट फाइव वर्ष में, इसका मतलब साढ़े सात वर्ष में चौंसठ सौ रुपये तथा पंद्रह वर्षों में आठ हज़ार रुपये हो जाती है, तो मूलधन ज्ञात करो। मूलधन का मतलब क्या कह रहा है वो दोस्तों, प्रिंसिपल आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो इसका क्या फॉर्मूला होता है, प्रिंसिपल बराबर ए वन का स्क्वायर डिवाइडेड में ए टू का, ठीक है, ये आपको करना है। यही दोस्तों आपकी ट्रिक है। प्रिंसिपल आपसे पूछा तो क्या करेंगे, P equal to A one का स्क्वायर बटे में ए टू, ठीक है, ए टू अमाउंट टू, ठीक है। अब देखिए ए वन का होल स्क्वायर, ए वन कितना है आपका चौंसठ, ए वन कितना है चौंसठ सौ रुपये है। अब स्क्वायर पूछा है ना, तो इसलिए इसे दो बार लिखेंगे, ठीक है दोस्तों, दो बार लिखेंगे। ए टू कितना है, अमाउंट टू कितना है, अमाउंट टू है आठ हज़ार रुपये, तो बटे में आप आठ हज़ार लिख दो। क्लियर है दोस्तों। ए वन का होल स्क्वायर, अमाउंट वन का स्क्वायर करना है, स्क्वायर का मतलब दो बार लिख सकते हैं। ए टू का मतलब अमाउंट टू है, अमाउंट टू आठ हज़ार है, उसे अमाउंट टू लिख दिया। एक दो, एक दो से दो जीरो कट गए, ये वाले जीरो से ये वाला जीरो कट गया, ठीक है। आठ से चौंसठ कट गया आठ बारी, क्लियर है, आठ से चौंसठ आठ बारी कट गया। अब आठ का मल्टीप्लाई इसमें कर दो, आठ का जीरो में करेंगे तो जीरो रहेगा, आठ चौके बत्तीस का दो, कैरी का थ्री रहेगा, आठ छिंग अड़तालीस और कैरी का थ्री कितना हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा, मतलब इक्यावन बीस आपका क्या है, सही आंसर हो जाएगा। तो मूलधन कितना है, इक्यावन सौ बीस रुपये, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं होगा। तो ये था दोस्तों आपका टाइप थ्री टाइप का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। प्रिंसिपल आपसे पूछना है तो ए वन का होल स्क्वायर, ए वन का स्क्वायर करना है, ए वन का स्क्वायर मतलब अमाउंट वन का स्क्वायर, अमाउंट वन ये है, इसका स्क्वायर कर दो मतलब दो बार लिख दो, अमाउंट टू को नीचे रख दो बटे में, ठीक है दोस्तों, उसे काट दो, आपका प्रिंसिपल निकल के आ जाएगा इक्यावन सौ बीस रुपये। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।